ये जो कब्ज़ा देख रहे हैं ये अलग टाइप का कब्ज़ा है दोस्तों, और इसको लगाने का जो काम है ये उतना आसान नहीं है। और इसमें हम ग्लास भी लगा दिया है और साइड में जो बीड है बीड को भी हमने लगा दिया है दोस्तों। और ये जो वेंटिलेशन है, वेंटिलेशन में किस तरह से जो कब्ज़ा आता है, मूविंग वाला जो घूमने वाला जो कब्ज़ा आता है किस तरह से लगाया जाता है उसको हम दिखाएंगे और कैसे लगाना है पूरा जो आसान तरीका है उस अभी मैं दिखा रहा हूं दोस्तों। और ये जो वेंटिलेशन है, वेंटिलेशन का जो सेंटर है, सेंटर का जो दागी है उसको हमने लगा दिया है। ऐसे पूरा इंची टेप से नाप के इसका जो दागी है, दागी को हमने लगा दिया है। और लगाने के बाद इसमें होल करना पड़ेगा और खासा भी कटिंग करना पड़ेगा। और कैसे कटिंग करना पड़ेगा, कैसे होल करना पड़ेगा, ग्लास को हमने किस तरह से लगाया है उसको इस वीडियो में आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये जो वेंटिलेशन है, वेंटिलेशन का जो सेंटर का जो दागी है हमने लगा के रखा है और कुछ वेंटिलेशन में हमने आप लोग देख ही रहे हैं खासा भी कटिंग कर दिया है और कब्जा जो है कब्जा को हमने लगाया है। इस तरह से ये जो होल है, होल का दागी को लगाना है। और जो कब्जा होता है, कब्जा का जो एक पत्ती आता है हम दिखा रहा हूँ अभी देखिए, इसका जो पत्ती है ये कब्जा, कब्जा का जो पत्ती में ही होल रहता है। इस तरह का जो कब्जा है, कब्जा का एक पत्ती में ये होल रहता है और होल को ऐसे पूरा रख लेना है इसमें। और इस पल्ला का जो सेंटर है, सेंटर में पूरा दागी को लगा देना है दोस्तों। ये जो होल देख रहे हैं, होल में पेंसिल को घुमा के पूरा दागी को लगा देना है इस तरह से। और दोनों पत्ती को मिला के एकदम बराबर करके मिला के इसका जो मोटाई है, मोटाई को ऐसे पूरा बराबर करके कटिंग कर देना है। और कटिंग करने के बाद ही इसमें स्क्रू को आप लगा सकते हैं दोस्तों। और स्क्रू को कैसे लगाना है और किस पत्ती में लगाना है उसको भी मैं दिखाऊँगा दोस्तों। और ये सभी जो कब्जा है, कब्जा को हमने खासा कटिंग करके इसमें बिठा के रखा है दोस्तों। और इसका जो होल है, होल को एकदम सेंटर में करना। और ये जो पत्ती है, पत्ती का जो ऊपर का जो पत्ती है इसमें स्क्रू को नहीं लगाना है। नीचे का जो पत्ती देख रहे हैं इसमें ही स्क्रू को लगाना है दोस्तों। और ये ऊपर का जो पत्ती है इसको चौखट में लेके जाके ऊपर में ही इसको लगाना पड़ेगा, तभी आपका जो वेंटिलेशन है वो अच्छी तरह से घूमता रहेगा दोस्तों। और दूसरा पल्ला में भी इस तरह का जो कब्जा है उसको आप लगा सकते हो और ऐसे ही लगा के इसको आप घुमा सकते हैं दोस्तों। जो घूमने वाला जो पल्ला होता है इसको अगर आप बनाएंगे तो ऐसा कब्जा लगा सकते हैं दोस्तों, इस तरह इस टाइप का। और दूसरा कब्जा आता है वो भी उसको आप लगा सकते हैं दोस्तों। ये जो कब्जा है ये सिर्फ वेंटिलेशन में ही आप लगा सकते हैं। और इस कब्जा को हम अभी लगाएंगे दोस्तों, क्योंकि खासा जो है दोनों को मिला के हमने कटिंग कर दिया और होल भी हमने कर दिया है दोस्तों। अभी ये जो कब्जा देख रहे हैं इसका जो ऊपर का जो पत्ती है उसको सोर के नीचे का जो पत्ती रहता है उसमें हम कब्जा को लगाएंगे। और इस तरह से ये जो कब्जा है, कब्जा का जो स्क्रू है, स्क्रू को अभी हम लगा के दिखाएंगे दोस्तों। और इसमें अभी हम बिठा रहा हूँ। और ये जो कब्जा देख रहे हैं ये ऐसे पूरा रह जाएगा, टक्कर में पूरा ऐसे रह जाएगा और ऊपर का जो पत्ती है वो सिर्फ घूमता रहेगा। इस तरह से हमने अभी इसको को लगा दिया है और ये पूरा फिटिंग हो गया है। और ये जो वेंटिलेशन है, वेंटिलेशन का जो फिटिंग का जो काम है दोस्तों, ऊपर में जाके कैसे फिटिंग करना है उसको भी अगर देखना है तो बाद में हम वीडियो बना के दिखाएंगे। अभी इसको को हमने ठोक दिया है, आप लोग देख ही सकते हैं। और ये पत्ती अभी घूम रहा है, इस तरह से इसको आप घुमा सकते हैं। वेंटिलेशन का जो कब्जा है, कब्जा का फिटिंग हो गया है। सिर्फ इसमें ग्लास का जो काम है, ग्लास को लगाना है। और ग्लास को लगाने के लिए सबसे पहले कब्जा का जो खासा है उसको आप कटिंग कर लेना और इसको भी आप ठोक सकते हैं। उसका बाद ही जो ग्लास है, ग्लास का काम करना है दोस्तों। और ग्लास को लगाने के बाद ये सब काम नहीं करना, क्योंकि ग्लास जो है, ग्लास टूटने का चांस रहता है। ग्लास का जो नाब है इसको एक सुत या डेढ़ सुत कम करके ही आपको लगाना है दोस्तों। बाद में जो ग्लास आप लगाएंगे तो एक सुत या डेढ़ सुत इसको फ्री रख के ही ग्लास को लगाना है। और ऐसे ही हमने जो ग्लास है, ग्लास को ऐसे अभी बिठा दिया है। और बिठाने के बाद इसका जो बीद है, बीद को भी एक सुत या डेढ़ सुत बढ़ा के कटिंग करना है। ग्लास को एक सुत या डेढ़ सुत कमती करके कटिंग करना है, लेकिन जो बीद है, बीद को एक सुत या डेढ़ सुत
ये जो बीद है, इस बीद को हमने एक सुत या डेढ़ सुत बढ़ा के कटिंग कर लिया है, क्योंकि इसमें हम कोना कटिंग करके कोना में लगाएंगे। और कोना जो है, कोना को एक बीट को पहले एक कोना को कटिंग करना है, उसका बाद देख लेना है, उसका बाद ही दूसरा जो कोना है उसको कटिंग करना है। और इस तरह से मैं अभी कटिंग कर रहा हूँ दोस्तों। देखिए ऐसे ही पूरा कटिंग कर लेना है। और पूरा जो बीद है, सभी बीद को आप कटिंग करके नहीं लगा सकते हैं। किसी भी बड़ा पल्ला हो या बड़ा खिड़की में भी इस तरह से ही लगाया जाता है। दोनों बीत को कटिंग कर लेना है, एक लंबा और एक छोटा, दोनों बीत को कटिंग करके ऐसे पूरा मिला देना है। उसका बाद ही आपको जो कील है, कील पूरा मार देना है दोनों बीत में। पूरा जो बीत है, बीत में कोना कटिंग करके एक बार में ही लगा नहीं सकते हैं, इस, इस तरह से इसको लगाना पड़ेगा। अभी मैं दोनों बीत का जो कोना है, कोना को मिला रहा हूँ। और कोना को मिलाने के बाद दोनों बीत को हम ठोक देंगे और ठोकने के बाद ही जो और दोनों बीत रहेगा उसको हम लगाएंगे। सबसे पहले ये जो बीड है इस तरह से कोना कटिंग करके इसको मिलाना पड़ेगा। देखिए ये जो कोना है इसको ऐसे पूरा कटिंग करके मिलाना पड़ेगा। जो आधा इंची का जो बीट आता है यही मैं अभी लगा रहा हूँ इसमें, और आधा इंची कोना कटिंग करके आपको लगाना है। और दोनों बीट का कोना कटिंग हमने पूरा मिला दिया है। मिलाने के बाद ये जो कील है, कील को हम यूज़ करेंगे। और ये मोटा वाला कील नहीं है दोस्तों, ये थ्री फोर साइज़ का कील आता है गिलास में लगाने के लिए, उसको ही यूज़ करना ये बेहतर है दोस्तों। नहीं तो जो मोटा वाला जो
जो हाफ इंची का कील आता है दोस्तों, इसको यूज़ नहीं करना है, क्योंकि उसको अगर यूज़ करेंगे तो बीत में जो कील है, कील को लगाने में थोड़ा दिक्कत होता है। ये जो बीत है, बीत का सेंटर में कील को लगाना नहीं है, थोड़ा साइड में लगाना है। तो अगर साइड में मोटा वाला कील लगाएंगे तो बीत का जो साइड है वो फट भी सकता है। और
कील को ठोकने के लिए हथौड़ी का इस्तेमाल नहीं करना है दोस्तों। ये जो गुनिया देख रहे हैं, ये जो राइट एंगल है, इसको ही यूज़ करना है। और राइट एंगल अगर पुराना होगा तो काम जो है काम अच्छा होगा, क्योंकि पुराना होगा तो इसमें रफ नहीं होगा दोस्तों और कटने का चांस नहीं रहेगा। लेकिन जो नया राइट एंगल है उसमें थोड़ा धार रहता है और धार रहने के वजह से गिलास आपका फट भी सकता है। लेकिन अभी मैं जो ये जो राइट एंगल है इसको पुराना वाला यूज़ कर रहा हूँ और इसका जो पूरा एकदम बराबर है, उसमें कुछ भी धार नहीं है और ग्लास में लगने का चांस नहीं रहता है। और कुछ कलर वाला जो ग्लास आता है उसमें अगर नया वाला गुनिया या हथौड़ी लेके आप ये जो कील है कील को ठोकेंगे तो दागी रह जाएगा और बाद में ग्लास टूट भी सकता है दोस्तों और दिक्कत है। इसलिए थोड़ा पुराना वाला अगर राइट एंगल है उसको लगा के आप किसी भी खिड़की का पल्ला में ऐसे जो ग्लास लगाने का जो काम है उसको करना। और किस तरह से अभी मैं ठोक रहा हूँ देखिए, इस तरह से ही इसको ठोकना है दोस्तों। और कुछ खिड़की दरवाज़ा में कब्जा लगाने के बाद भी ग्लास को लगाना पड़ता है। और इस तरह से ही आप आसानी से जो ग्लास है ग्लास को आप लगा सकते हैं। सिर्फ ग्लास का जो नाब है उसको अगर किसी को कटिंग करने के लिए आप दे रहे हैं तो उसको थोड़ा एक सूत या दो डेढ़ सूत कमती करके कटिंग करने के लिए नाप दे देना, तभी ग्लास जो है ग्लास एकदम सही तरह से बैठ जाएगा। लेकिन अगर ग्लास थोड़ा टाइट रहेगा तो बाद में टूटने का चांस रहता है दोस्तों। कुछ ग्लास लगाने के बाद भी वो टूट सकता है, ग्लास में गैस हो जाता है, इसलिए टूट भी सकता है। इसलिए एक सूत या डेढ़ सूत गैप करके ही इसको लगाने में सही रहता है। अभी मैं जो बीड है बीड को पूरा अभी ठोक रहा हूँ और बाद में अगर दिक्कत होगा तो ऐसे भी आप कोना का जो कटिंग है कटिंग को कर सकते हैं। इस तरह से तीनों बीट में हमने कील ठोक दिया है दोस्तों और बाद में एक बीट जो बसा रहेगा उसको हम लगाएंगे। इस तरह से तीनों बीट हमने लगा दिया है दोस्तों। और इस काम को अगर अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर करना दोस्तों, और चैनल में अगर नया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। ऐसे ही पूरा कोना का जो कटिंग है हमने मिला दिया है दोस्तों, और इस तरह से ही पूरा कोना का जो कटिंग है उसको मिलाना है। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे एक नया वीडियो में।